हेलो एवरीवन कैसे हो आप सब? Once again welcome back to my new video तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। आप सबको पता ही है कि मैं व्लॉग्स डालता हूँ डेली व्लॉग्स डालता हूँ, लेकिन आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है, थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आज की वीडियो में मैं व्लॉग नहीं डालूँगा। आज मैं आप सबको देने वाला हूँ बहुत ज़रूरी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप सबके काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। जो भी लोग नए नए व्लॉगर्स बनना चाहते हैं या फिर यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने वाले हैं और वो व्लॉग्स डालने की इच्छा रखते हैं तो उन सब के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो इसीलिए वीडियो को ना बिल्कुल एंड तक देखना, आपको सब कुछ पता लग जाएगा कि एक व्लॉग चैनल स्टार्ट करने के लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है और क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए आप सबको अगर आपको डेली व्लॉगिंग करनी है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो मैं अब एक एक करके आप सबको दिखाने वाला हूँ अपने इक्विपमेंट्स कि मैं व्लॉगिंग के लिए क्या क्या इक्विपमेंट्स यूज़ करता हूँ। जब मैं कहीं बाहर जाता हूँ तो क्या क्या इक्विपमेंट इक्विपमेंट्स अपने साथ लेके जाता हूँ, ट्रिप्स पे जाता हूँ तो क्या क्या इक्विपमेंट्स अपने साथ लेके जाता हूँ और डेली व्लॉगिंग में मैं क्या क्या चीज़ें यूज़ करता हूँ। चलो चलते हैं वीडियो में, आगे बढ़ते हैं। अब शुरुआत करते हैं अपने पहले इक्विपमेंट से। मैं एज्यूम करता हूँ कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो एक नया चैनल स्टार्ट करने वाले हैं और वो ऐसी वीडियोस को ढूंढ रहे हैं जो कि उनको नए चैनल को स्टार्ट करने में, सेटअप करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे। तो वही ऑडियंस को मैं टारगेट कर रहा हूँ। अगर आपको सारी इन्फॉर्मेशन लेनी है, एक नया व्लॉग चैनल बनाना है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो आगे बढ़ते हैं अपने फर्स्ट इक्विपमेंट की तरफ। जो सबसे ज़्यादा मेन इक्विपमेंट होता है एक व्लॉगर के लिए, वो होता है उसका मोबाइल फ़ोन। सिर्फ और सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन काफ़ी है एक चैनल को उठाने में। आप एक मोबाइल फ़ोन से क्या कुछ नहीं कर सकते हो। आप एक मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, वीडियोस को एडिट कर सकते हो, वीडियोस को अपलोड कर सकते हो, है ना। अब ज़रूरी नहीं है कि आपके पास आईफोन हो, आप एंड्रॉयड से ही सारे काम कर सकते हो। और बल्कि एंड्रॉयड फ़ोन में तो सब कुछ ईजी भी होता है, बल्कि आईफोन में इतना कुछ ईजी नहीं होता है। एंड्रॉयड फ़ोन में सबसे ज़्यादा ईजी होता है वीडियोस को रिकॉर्ड करके एडिट करना, बहुत ज़्यादा ईजी होता है। बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं एंड्रॉयड में जो कि आप यूज़ करके अपनी वीडियोस को एडिट कर सकते हो। आपने देखा होगा बड़े-बड़े जितने ब्लॉगर्स होते हैं वो बड़े-बड़े कैमरास लेके उसमें लंबे-लंबे रॉड के माइक लगा के घूमते हैं, लेकिन जब वो अपने इनिशियल स्टेजेस में थे उन्होंने वो कैमरा नहीं यूज़ किया था। वो भी एक मोबाइल फ़ोन से व्लॉग्स बनाते थे, मोबाइल फ़ोन से ही वीडियोस बनाते थे एक माइक लगा के। सो, ऐसा होता है कि अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो आपको एक एक्सटर्नल माइक लेना है, बस बोया का एक्सटर्नल माइक लेना है, एट हंड्रेड रुपीज़ का आता है, वो लगाना है और आप व्लॉग बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जो आजकल आपने देखा होगा ट्रेंड चल गया, जितने भी व्लॉगर्स हैं सब लोग धीरे धीरे शिफ्ट हो रहे हैं, बड़े बड़े कैमरा से लेके शिफ्ट हो जा रहे हैं आईफोन पे।
तो आईफोन पे मेन रीज़न मैं बताता हूँ आपको शिफ्ट होने का क्या है, क्योंकि आईफोन का जो माइक है ना, वो इतना ज़्यादा पावरफुल है। आप बड़े वाले जितने भी कैमराज के माइक होते हैं, वो उनको टक्कर देता है। सिर्फ और सिर्फ एक माइक वाला फैक्टर है, उसकी वजह से लोग आईफोन पे शिफ्ट हो रहे हैं। अदरवाइज़ क्वालिटी तो एंड्रॉयड फ़ोन्स में भी इतनी तगड़ी आ रही है ना, जितने भी आप मेरे व्लॉग्स व्लॉग्स देखोगे लद्दाख के, लद्दाख की पूरी सीरीज़ मैंने अपनी एंड्रॉयड के फ़ोन से बनाई है। आईफोन मैंने जस्ट अभी थोड़े टाइम पहले ही बाई किया है, लेकिन मेरी लद्दाख की पूरी सीरीज़ मैंने एक एंड्रॉयड फ़ोन से बनाई थी। आप जाके देखना वीडियोस को, आपको क्वालिटी दिखेगी, क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं दिखाई देगा। एंड्रॉयड में और आईफोन में कोई भी फ़र्क नहीं दिखाई देगा क्वालिटी में। सो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको एक आईफोन या फिर एक बड़े वाला कैमरा लेने की ज़रूरत है। आपको सिर्फ ज़रूरत है एक normal mobile phone, Android mobile phone की ज़रूरत है। सबसे मेन इक्विपमेंट आपका वही है। तो ये है अपना फर्स्ट इक्विपमेंट। अब बढ़ते हैं अपने सेकंड इक्विपमेंट की तरफ। दूसरा इक्विपमेंट है मेरा गोप्रो। तो आप ये चीज़ देख के अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि ये गोप्रो मैं किस चीज़ के लिए यूज़ करता हूँ। जब मैं मोटो व्लॉगिंग करता हूँ, अपनी लंबी ट्रिप्स पे आता हूँ, बाइक के ट्रिप्स पे जाता हूँ, तो मैं ये गोप्रो यूज़ करता हूँ। पहले व्लॉगिंग में भी मैं इसको यूज़ किया करता था, लेकिन फिर उसके बाद मैंने आईफोन ले लिया तो इसको मैंने व्लॉगिंग में यूज़ करना बंद कर दिया। मोटो व्लॉग्स में इसका काफ़ी फ़ायदा इसलिए होता है क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, स्टेबलाइजेशन गोप्रो की बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। कोई भी एक्शन कैमरा अभी तक ऐसा नहीं है जो गोप्रो की स्टेबलाइजेशन और वीडियो क्वालिटी को मैच कर पाए। और इसके पीछे मैंने ये लगा रखा है, जो कि स्ट्रैप्स हैं, ये ये इसको हेल्प करते हैं हेलमेट में लगाने में। हेलमेट में गोप्रो लगा रहता है और इसके साथ इसके ऊपर मैंने एक मीडिया मोड भी लगाया हुआ है। तो मीडिया मोड मैंने क्यों लगाया हुआ है? मीडिया मोड इसको हेल्प करता है। अडेप्टर अडेप्टर आता है एक गोप्रो का, वो अब कोई नहीं लगाता, अब सब लोग मीडिया मोड यूज़ करते हैं क्योंकि इसी में ही लोग माइक लगा लेते हैं और हेलमेट के अंदर माइक फिट कर देते हैं। तो मीडिया मोड सिर्फ काम आता है माइक लगाने के। तो अगर आपको एक्सटर्नल माइक जोड़ना है अपने गोप्रो से, तो मीडिया मोड सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है उस चीज़ को करने के लिए। अगर आप बाहर जा रहे हैं, अगर आपको बाइक्स पे ट्रिप्स करना ज़्यादा पसंद है, लॉन्ग लॉन्ग भी ट्रिप्स जाना पसंद है, लॉन्ग टूर पसंद है बाइक्स पे करने, पहाड़ों में जाना घूमना पसंद है इधर से उधर, तो गोप्रो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और व्लॉगिंग के लिए आप अपना मोबाइल फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, के ट्वेंटी प्रो या फिर मेरे पास तो के ट्वेंटी प्रो था एंड्रॉयड में, और भी बहुत सारे एंड्रॉयड फ़ोन्स आते हैं आजकल, और सारे के सारे एंड्रॉयड फ़ोन्स की क्वालिटी एकदम बेस्ट आ रही है आजकल। और सबके सबके सभी एंड्रॉयड फ़ोन्स के अंदर वाइड एंगल लेंस आ रहा है, तो सबके अंदर वाइड एंगल मोड आ रहा है, पॉइंट फाइव पे करके आप वीडियो ऐसे करके शूट कर सकते हैं और एक नंबर की क्वालिटी आती है। तो अब आ जाते हैं अपने तीसरे इक्विपमेंट की तरफ, जो कि मेन इक्विपमेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है। ये ये इक्विपमेंट आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, ये आपको लेना ही पड़ेगा। ये इक्विपमेंट है सिनको का माइक। मैं तो सिनको का माइक यूज़ करता हूँ, बोया का भी माइक आता है, लेकिन मैं सिनको का माइक इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि ये गोप्रो के साथ सबसे ज़्यादा अच्छा सपोर्ट देता है। अगर आप इसको गोप्रो में लगाएंगे और अपने हेलमेट में लगाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी ऑडियो क्वालिटी देगा आपको। और माइक इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जो हमारी आवाज़ है वो ऑडियंस तक अच्छे से एक माइक से ही पहुंच पाती है। अगर आप माइक नहीं यूज़ करते हैं तो काफ़ी गूंजती गूंजती सी आवाज़ आती है, तो उसकी वजह से ना जो व्यूअर्स होते हैं उनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आता है वीडियो देखने में। तो अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो उस पर आप एक माइक लगाइए और आप बिल्कुल रेडी हैं व्लॉग्स अपलोड करने के लिए। और मैं तो सजेस्ट करूँगा सिर्फ सिनको का माइक, क्योंकि ये मोबाइल फ़ोन के साथ भी अच्छी ऑडियो क्वालिटी देता है और, और ये गोप्रो के साथ भी अच्छी ऑडियो क्वालिटी देता है। अगर आपके पास दोनों है, मोबाइल फ़ोन और गोप्रो, तो आपके लिए सिर्फ एक सिनको का माइक काफ़ी है, आपको दो दो माइक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब आ जाता है अपने लास्ट इक्विपमेंट की तरफ। वो एक इक्विपमेंट नहीं है, वो है एक सॉफ्टवेयर, वो है एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर जो आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ही होता है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये एडिटिंग सॉफ्टवेयर, क्योंकि जितने भी आप अपना रॉ कंटेंट बनाते हैं, जितने भी सारी वीडियोस होती हैं, उन सबको जोड़ के एक अच्छे अच्छे ट्रांजिशंस डाल के, अच्छे अच्छे इफेक्ट्स डाल के, इंट्रो डाल के, आउटरो डाल के, जो एक फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा आपके एडिटिंग सॉफ्टवेयर से। तो एडिटिंग सॉफ्टवेयर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसके बिना आपकी व्लॉग्स की क्वालिटी और व्लॉग्स का जो इंटरेस्ट बनाने के जितने भी फैक्टर्स हैं सारे के सारे एडिटिंग सॉफ्टवेयर के अंदर ही होते हैं। तो वो सब के लिए एडिटिंग सॉफ्टवेयर आपके पास होना चाहिए। मैं यूज़ करता हूँ इन शॉर्ट, क्योंकि जब मैं एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करता था अपना के ट्वेंटी प्रो, तो उसमें भी मैं इन शॉर्ट ही यूज़ करता था। मेरे हाथ में इन शॉर्ट बिल्कुल सेट हो रखा है। आजकल सारे के सारे जितने भी ब्लॉगर्स हैं वो ज़्यादातर मैकबुक यूज़ करते हैं, लेकिन मैं इन शॉर्ट क्यों यूज़ करता हूँ? पहला रीज़न तो ये कि इन शॉर्ट मेरे हाथ पे सेट हो रखा है, और दूसरा ये रीज़न ये कि मेरे पास टाइम की बहुत ज़्यादा कमी है। तो फ़ोन के अंदर ही मैंने इन शॉर्ट डाला हुआ है। सारी की सारी जितनी भी मेरी रॉ क्लिप्स होती हैं वो मैं इन शॉर्ट में डालता हूँ, फटाफट से एडिटिंग करता हूँ और वीडियोस को प्रोसेसिंग पे डाल देता हूँ। उसके बाद कर देता हूँ अपलोड। तो इन शॉर्ट मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा सॉफ्टवेयर है, बहुत ज़्यादा ईजी सॉफ्टवेयर है। आप सब भी इन शॉर्ट को यूज़ कर सकते हैं। काइन मास्टर मैंने यूज़ करके देखा था, लेकिन मेरे को इतना ज़्यादा कुछ खास पसंद नहीं आया था। इन शॉर्ट मेरे को सीरियसली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि ईजी टू यूज़ है। इन शॉर्ट को आप फ्री भी यूज़ कर सकते हैं। जो जितने भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रांजिशंस और जितने भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी फीचर्स होते हैं वो इन शॉर्ट में बिल्कुल फ्री हैं, आप उनको यूज़ कर सकते हैं। बस आपको एक ऐड देखना पड़ता है थर्टी सेकेंड का और आप इन शॉर्ट को यूज़ करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। और सबसे ज़्यादा मेन चीज़ तो ये सारे इक्विपमेंट्स जितने भी थे इन सब में सबसे ज़्यादा जो मेन चीज़ है वो है आपका मोबाइल फ़ोन। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक कैमरा हो, आपके पास एक गोप्रो हो, आपके पास एक आईफोन हो। जो मेन चीज़ है आपके पास एक मोबाइल फ़ोन होना चाहिए। दस पंद्रह हज़ार के मोबाइल फ़ोन में भी बहुत अच्छी क्वालिटी आ रही है आजकल। सारे के सारे मोबाइल फ़ोन्स में आजकल वाइड एंगल लेंस आ रहा है। तो आपको सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत है और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और और सबसे मेन चीज़ तो है आपका कॉन्फिडेंस। अगर आपकी वीडियोस में आपको कॉन्फिडेंस दिखाई दे रहा है तो जितनी भी ऑडियंस होगी ना सारी आपकी तरफ आएगी, खींची चली जाएगी।
और एक फ़ोन लीजिए, उस पर लगाइए माइक और शुरू हो जाइए और बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ जितनी भी सारी वीडियोज़ हैं वो आप बनाइए। और सबसे मेन चीज़, सबसे पहले आप जैसे ही व्लॉग चैनल खोलें, घुस जाएँ बाज़ार में फ़ोन लेके ऐसे और बोलना स्टार्ट कर दें। देखिए मत, ध्यान मत दीजिए कि कौन आपको क्या देख रहा है, उनका काम है देखना और आपका काम है वीडियोस बनाना। तो दूसरों का काम क्या होता है, सब अपना काम कर रहे हैं, कुछ ना कुछ कर ही रहे हैं, तो आपका काम है वीडियोस बनाना, उनका काम है आप सबको देखना। तो आपको मेन चीज़ आपको फोकस करना है अपनी वीडियोस पे, अपनी कॉन्फिडेंस पे और अपने मोबाइल फ़ोन से वीडियो बनाइए, व्लॉग्स को अपलोड कीजिए और अपना चैनल उठाइए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल करें सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसी एक और नई हैपनिंग वीडियो में। Till then take care and bye bye.